हुलो फ्रेंड्स बहुत बहुत स्वागत है आपका इस वीडियो क्लास में इस वीडियो क्लास में हम डिसकस करेंगे किस तरीके से हम इस वीडियो के स्टार्ट करने से पहले मैं अपने सभी सब्सक्राइबर से और अपने सभी एस्पेंट से सौरी बूलना चाहूंगा क्योंकि काफी दूनों से मैं वीडियो नहीं डाल पाया और उसका रीजन ये था कि मेरी जिन्दगी की जो सबसे कीमती चीज थी मेरी जो मां थी वो मुझे छोड़के चली गई और इसी वज़े से काफी दूनों तक मैं डिप्रेशन में रहा और अपना काम नहीं कर पाया तो इस वीडियो के साथ मैं एक शुरुआत कर रहा हूं और इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि किस तरीके से आप 20 प्लस स्कूर कर सकते हैं इंग्रिश में एस बेकलर 2018 में तो चलिए देखते हैं इस वीडियो क्लास को देखे यह है फस्ट पॉइंट यहां पर मैं सारी चीज़ें आपको पॉइंट्स के रूप में बताऊंगा पॉइंट्स के फॉर्म में बताऊंगा और यदि इन सारी चीज़ों को यदि आप रिलीजियस ली फ टो है एक्षीब हाई एकुरेसी इन इग्जिश थू ऑनलाइन मॉक टेस देखें जो एकुरेसी रहती है मैथ वर डीजनिंग में तो काफी हाई रहती है गाफी स्टुएंट उसमें उसमें आचीब कर लेते है एighty पसंग उसमें एक क्लेग मिलिस्ट नहीं है और लेंग्व किया जाए देखिए accuracy को achieve कर सकते हैं online mock test series से और online mock test series आपको किस तरीके से देना है कौन सी mock test series देना है ये अभी सारी चीज़े मैं बताऊंगा आपको लेकिन online mock test series इस समय आपको निश्यत रूप से देना है और इसके जब आप micro analysis करेंगे तो उसके थूँ आप ये accuracy level आप एचीब कर सकते हैं तो English में आपका accuracy level क्या होना चाहिए English में आपका accuracy level minimum 85 to 90% होना चाहिए मतलब यदि आप 10 question कर रहे हैं तो उसमें से 8 या 9 question आपके बिलकुल सही होने चाहिए और ये accuracy आप एचीब कर सकते हैं प्रैक्टिस से और प्रैक्टिस करना है आपको online mock test series के थूँ ठीक है तो ये सारी चीज़ें आपको religiously follow करने ये तो फर्स्ट पॉइंट ये है कि आपको online mock test series के थूँ high accuracy level English का एचीब करना है कि सीक्वेंस में आपको सारे topics को करना है कैसे हार topic को handle करना है ये सारी चीज़ें हम इस वीडियो में डिसकस करेंगे इस वीडियो का पूरा देखिए दूसरा देखिए दूसरा point ये है कि micro analysis of online mock test series is essential यदि आप online test series देते जा रहे हैं और analysis नहीं कर रहे है कि आपका आदा नंबर कटा तो कहां कटा आपका point 25 कटा तो कहां कटा आपका सही question हुआ तो क्यों हुआ किस वज़े से आपका सही question हुआ आपने कौन सी trick अपलाई किए क कि उस trick की वज़े से question बहुत जल्दी आपको हो गया ठीक है इस तरीके से micro analysis आपको करना है यह micro analysis जो word है जिस 2015 में जिनकी first position आई थी जिनका नाम था टीना धावी उन्होंने यह word use किया था micro analysis और वो इस concept को use करती थी ठीक है तीना धावी का यह concept है तो इसमें एक चीज को आ अहां पर कटा एक number कटा तो कैसे कटा ठीक है और किस तरीके से next उसको आप improve कर सकते हैं और गलती को आपको सुधालना है जैसे यहां पर एक गलती हुई तो next time वो गलती नहीं करनी है क्योंकि अगर आप गलती को analyze नहीं करेंगे तो वही गलती आपकी बार-बार होती रहेग तो आपको micro analysis जरूर जरूर करना है तीसरा point देखना है देखिए यहां पर मैं आपको यह चार mock test series बता रहा हूँ जातर student इनी test series को करते हैं और अभी तक जो भी मेरे पास feedback आया है student का और मेरा भी opinion यह है कि यह best mock test series है एक तो है आपकी IBPS guide इसको आप ले सकते हैं एक है olive board इ ले ले जिसके साथ भी आप comfortable हैं और इसमें से कम से कम दो मौक test series आपको daily इस समय आपको लगाना है देखिए यहां पर मैंने बताया भी है कि daily two full length mock test of 100 marks in 60 minutes यह आपको लगाना है daily two full length mock test आपको लगाना है 100-100 number के और उसको आपको 60 minutes में solve करना है ठीक है इन में से कोई सी भी एक आप ले सकते हैं काफी सारी test free भी मिलती है यह कुछ test free भी आपको देते हैं तो यदि आप ऐसा करते हैं तो यह आपके लिए बहतरीन रहेगा और आसान test series को solve करते हैं तो उसको casually नहीं लेना है उसको बहुत ही रिलीजियसियोसलिए आपको solve करना है real exam की तरह इसको solve करना है यह है कि आपका exam real exam यह thy 9 बजे है या 10 बजे है तो 9 बजे ही आपको बैटना है तस बजे है तो 10 बजे ही आपको बैटना है बेकुर сейчас during that दमाग से थंडे दमाग से पूरे पेपर को आपको solve करना है ठीक है और कम से कम इस समय दो full length पहुंख टेस तोसर नम्मर के एक सुवए और एक साम को आपको solve करना है इसमें आपके पैसे जाएगा छह या साथ नमबर का जिसमें केबल content के questions रहेंगे एक story-based passage हो सकता है ठीक है normally sbi clerk में story-based passage ही आता है तो story-based passage आएगा 6 नमबर का चैना या 7 नमबर का आएगा तो एक तो यह आएगा दूसरे नमबर पर है reading compilation passage की vocab आएगी और vocab आएगी चाल नमबर तीन या चाल नमबर की आप मान सकते हैं यह साथ नमबर का है तो यह च्छा का है तो यह चार का है चार मैसे दो जो रोडेम और दो एंटोनेम आप मान सकते हैं कि यह आप से पूछे जाएंगे और यह passage की according इसका answer आपको देना है तो इसका answer कैसे देना है यह अभी हम discuss करेंगे अब आज आई कि तीसरा point क्या है phrase replacement के 5 question आएंगे ठीक है phrase replacement नई pattern पर पूछे जा सकते है phrase replacement के question तो जो भी question नई pattern के आ रहे हैं वो सारी practice आपको online mock test series से करना है क्योंकि जो test series मैंने आपको बताई है वो best है और उसमें आपके सारे नई pattern के question और जितने भी तरह तरह के questions जो आ रहे हैं वो सारे आपके cover उसमें हो जाएंगे प्यारा जंबल आपका पांच नंबर का पूछा जा सकता है close test आपका पांच नंबर का पूछा जा सकता है और incorrect spelling और inappropriate words ये आपके 6 topic इनको आपके standard मान सकते हैं कि ये question normally पूछे जाते हैं लेकिन इन मैंसे एक दो topic इदर दर आपका हो सकता है लेकिन ये 6 topic आपको cover करना है SPI clerk exam के लिए ये 6 topic standard topic है और ये सारे exam में IBPS clerk में और SPI clerk में पूछे ही जाते हैं अब हम देखते हैं कि इन question को किस तरीके से handle करना है पहले आपको कौन सा topic करना है ठीक है अब देखिए यहाँ पर 6 topic दिये है एक दो तीन चार पांच और 6 लेकिन numbering देखिए इसकी numbering आपको sequence में नहीं मिलेगी यहाँ इस sequence में आपको question करना है ठीक है तो सबसे पहले क्या करना है सबसे पहले आपको करना है phrase replacement क्योंकि इसकी अदि आपने practice की है तो सबसे सरल है यह मेरे साब से सबसे सरल है पांच question आएंगे इसमें आपके और आपका target जो होना चाहिए वो होना चाहिए उसके answer के पती तो आपको उसको छोड़ना है भले ही आप दो करें या तीन करें लेकिन आप confident नहीं है तो आपको question को छोड़ना है क्योंकि आपको accuracy पर focus करना है दूसरे नंबर पर क्या है दूसरे नंबर पर है incorrect spelling और inappropriate word इसमें आप 5 में से 5 कर सकते हैं लेकिन आपका target जो है वो चार का रहना चाहिए पांच हो जाए तो सोने पर सोहगा है लेकिन चार का target आपको इसमें achieve करना है तीसरे नंबर पर क्या है तीसरे नंबर पर है reading comprehension passage का vocabulary part reading comprehension passage नहीं बलकि उसका vocabulary part जिसमें चार question होते हैं और इस चार में से आप 3 question आप आराम से कर सकते हैं चौते नंबर पर क्या है चौतिन नंबर पर है close test और इसका target होना चाहिए आपका चाथर नंबर का पांच में से नमबर पर यदि आपके पास टाइम बचता है तो reading comprehension के जो 6 question है उसमें से एक या दो question यदि आपके पास time है तो आपको करना है अधरबाज इस topic को आप पूरा का पूरा छोड़ सकते हैं ठीक है इस तरीके से यदि आप करते हैं तो देखिए इसमें यदि हम जोड़ते हैं नम पाँच ठीक है 5 और 4 नो और 9 नो और 3 12 बारा और 4 16 और 16 और 20 ठीक है बीस का टारगेट इसमें बन रहा है लेकिन इस 20 एक टारगेट भी अदिए आपाइचीव नहीं करते हैं आप 17 या 16 यह टारगेट भी अदिए आपाइचीव कर लेते हैं तो एस बैस प्री हंडेट 10% आपका निकल जाएगा ठीक है आपका overall भी कबर हो जाएगा और आपका जो cut off sectional cut off है वो भी आपका इससे निकल जाएगा cut off target क्या होना चाहिए cut off target देखे English में वैसे तो मैंने 20 बताया है आपको जैकि 16 भी आप achieve कर लेते हैं तो आपका प्री का sectional overall दोरों निकल जाएगे आपके अर्थमेटिक में 28 target रखी है 35 में से 28 question आप आराम से कर सकते हैं क्योंकि इसकी यदि आप practice करते हैं तो इसमें आप इतना target आराम से आप achieve कर सकते हैं reasoning में 28 target रखी है अपना ठीक है और overall रखी है आप 72 यदि आप इसको जोडते हैं 28 और 286 और 16 72 आपका हो जाएगा तो यदि इस तरह से करते हैं तो आपका यहां से overall भी निकल जाएगा और आपका sexual cut-off भी आपका निकल जाएगा और यही सेम strategy आपको means में follow करनी है और यदि इस स्टेड़जी को प्री और means दोनों में आप follow करते हैं तो निशित रूप से आपका एसपे एकलर के exam आपका निकल सकता है यदि आप हमारा e-course जोइन करना चाहते हैं बैंक पीओ के लिए एक लिए एक वीडियो कोर्स है बहुत ही बहतरी वीडियो कोर्स है इसमें घर बैटे आप मोबाइल के थूप के थूप अपनी तयारी कर सकते हैं और इसमें सबसे अच्छी बात यह है कि इसकी लिए लाइफ टाइम है जब तक आपका सेलेक्शन नहीं होता है तब तक आपको कोचिंग मिलती रहेगी इंग्लिश एक्षन की और इसमें कॉंपली मेंटरी आपको करेंट अफियस भी पूरा कवर कराया जाता है और बहुत इकाल फीस है इसका लिंक आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे देख सकते ह और इन नंबर्स पर मुझसे आप बात भी कर सकते हैं तो इस वीडियो क्लास में इतना ही अब मैं आप से मिलूँगा नेक्स्ट वीडियो क्लास में तिल देन बाए एन है और सम्टे थैंक यू